Dosto ish video mein main आपको बताने वाला हूं कि अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में Microsoft store के ऐप्स को कैसे अपडेट करें। अगर आपने Microsoft store से कोई ऐप डाउनलोड किया था और अब आप उसको अपडेट करना चाहते हैं, वो पुराना हो गया है, उसको अपडेट करके नया करना चाहते हैं, तो कैसे आप कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। जिस प्रकार से आप प्ले स्टोर में ऐप्स को अपडेट करते हैं उसी प्रकार से आप Microsoft store में आसानी से ऐप्स को अपडेट कर पाएंगे। अगर आपका लैपटॉप विंडोज़ 10, 11, 9 कोई सा भी हो, बहुत ही आसानी से अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप में इंटरनेट कनेक्ट करा लेना है। इसके लिए हमें इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद आपको जाना है Microsoft store में। तो इसके लिए यहाँ पर देखिए कोने में आपको विंडोज़ का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको मिल जाएगा Microsoft store, इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिए। अगर यहाँ पर Microsoft store नहीं है तो यहाँ सर्च बार में क्लिक करके सर्च कर लीजिए Microsoft store, इसको आप ओपन कर लीजिए। अब Microsoft store में आने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सारे ऐप्स आ रहे हैं, तो आपने जो भी ऐप डाउनलोड किया है उसे आप एक एक करके ओपन करके अपडेट कर सकते हैं। लेकिन एक ही बार में अगर आपको ऐप्स को अपडेट करना है तो यहाँ देखिए एक ऑप्शन है लाइब्रेरी का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आप यहाँ लाइब्रेरी में आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए अब ये लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर वो सारे ऐप्स आ जाएंगे जो आपने माइक्रोसॉफ्ट से डाउनलोड किया था या जो माइक्रोसॉफ्ट के सिस्टम वाले ऐप्स थे जो पहले से इंस्टॉल हैं, वो सारे ऐप्स यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। तो जितने भी ऐप आपने डाउनलोड किया है सब यहाँ पर आ जाएंगे। अगर कोई नया अपडेट आया होगा उस ऐप में तो उसके आगे आपको अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। अभी मैंने जल्दी सारे ऐप्स को अपडेट किया है, इस वजह से यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, केवल ओपन लिखा हुआ आ रहा है। तो अगर आपको भी अपडेट्स नहीं मिल रहा है तो यहाँ देखिए ऊपर एक ऑप्शन है गेट अपडेट्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर ये थोड़ा सा टाइम लेगा और सर्च करेगा, अगर कोई नया अपडेट आया होगा तो उन सारे ऐप्स को अभी आपके सामने ला देगा। तो अभी आप देख सकते हैं ये दो ऐप जो थे ये अपडेट नहीं हुआ था, तो ये मेरे सामने आ गया है और ये अपडेट होने लग गया है ऑटोमेटिक। आप चाहें तो यहाँ से इसको पॉज भी कर सकते हैं। देखिए मैंने इसको पॉज कर दिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ से इसको फिर से इनेबल कर सकते हैं। इसको मैं फिर से इनेबल कर देता हूँ। अब देखिए ये डाउनलोड हो रहा है, तो इसको डाउनलोड हो जाने देते हैं। तो अभी मैं इस वाले अपडेट को कैंसिल कर देता हूँ, ये काफ़ी लंबा चौड़ा है। तो इस प्रकार से आप अपने Microsoft store में ऐप्स को अपडेट कर सकते हैं। बहुत ईजी प्रोसेस है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।